नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, कल हमने आपको समझाया था कि मार्केट में अगर गैप डाउन होगा तो मैं पर्सनली शॉर्ट करने के बिल्कुल मूड में नहीं रहूँगा। क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ से बाउंस की उम्मीद होगी। और बाउंस भी मैंने आपको समझाया था कि जो भी बाउंस होगा, मतलब टॉप और बॉटम जो भी बनेगा, उसका 50% जो है रिट्रेसमेंट पॉसिबल है। तो ये चीज़ मैंने आपको कल वाली वीडियो में समझाई थी, जाके ज़रूर चेक कर लेना। और अब हम आज की वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे कि बजट के अंदर मुझे पर्सनली क्या उम्मीद लग रही है। तो यहाँ पर आप फटाफट से चेक कर सकते हो कि ऊपर का जो हाई बना था वो बना था 850, नीचे का जो लो बना है वो बना है 350। तो 800 और 300 जो टोटल टॉप और बॉटम है उसके अंदर जो बना है आपका 500 पॉइंट का जो टोटल मूव है उसका 50% जो है रिट्रेसमेंट होना था आज के दिन। तो यहाँ से 500 पॉइंट का 50% होता है, यानी कि वो होता है 250 पॉइंट्स। तो 250 पॉइंट्स जो है 350 में अगर आप जोड़ दोगे तो आपका 600 तक का यहाँ पर मूव निकल के आएगा। और आप चेक कर सकते हो आज 600 तक मूवमेंट आई है मार्केट के अंदर। तो मार्केट के अंदर जो जो चीज़ डिस्कस की गई थी कल के दिन वो एक्चुअली में हो गई है। अब फटाफट से आगे बढ़ लेते हैं। अब करते हैं बात एक इवेंट के दिन की, जो कि है बजट। तो दोस्तों यहाँ पर बजट जो है वो एक इवेंट है जो कि कल है और ये 11 बजे सुबह से चालू हो जाएगा। और ये एक इम्पॉर्टेंट दिन होता है जो कि हर साल आता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ना हम करें क्या, थोड़ी सी स्ट्रेटजी के ऊपर बात कर लेते हैं। तो कुछ लोग यहाँ पर देखो, बेसिकली यहाँ पर कुछ लोग ऐसा भी सोच सकते हैं कि भाई मैं एट द मनी का call and put दोनों बाय कर लेता हूँ, इधर ये मूवमेंट आएगी तो मेरे को प्रॉफिट हो जाएगा। तो अगर मैं, जो लोग ये सोच रहे हैं और अगर मैं इसको बैक टेस्ट करूँ अभी फ़िलहाल टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ, तो यहाँ पर एट द मनी का जो कि 24,500 है उसका अगर मैं कॉल और पुट देखता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखेगा 24,500 का अगर देखें एट द मनी का कॉल पुट तो आपको दिखेगा टोटल मिला के 218 और 204, तो यानी कि तकरीबन 425 पॉइंट के आसपास आपको यहाँ पे पॉइंट दिख रहे होंगे। 218 यहाँ पे है, 204 यहाँ पे है, तो 425 के आसपास, ठीक है। तो 420 मान लेते हैं। तो यानी कि यहाँ से एट द मनी से अगर आप दोनों बाय करते हो कल सुबह और मार्केट यहीं खुलती है, जिसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है, और सुबह सुबह अगर आप बाय कर लेते हो और मार्केट यहीं रहती है तो आपको प्रॉफिटेबल होने के लिए 425 पॉइंट दूर मतलब 425 पॉइंट ऊपर या 425 पॉइंट नीचे अगर मूवमेंट हुई तो देन डेफिनेटली आपको प्रॉफिट में नहीं निकलेंगे। और यानी कि तकरीबन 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 पौने दो percent, one point seven five percent जो करंट प्राइस है वहाँ से मार्केट या तो 1.75% से ज़्यादा नीचे गिरे मार्केट, या फिर one point seven point, one point seven five percent से ऊपर ज़्यादा भागे मार्केट, यानी कि साढ़े चार सौ पॉइंट से ज़्यादा ऊपर की तरफ भागे या साढ़े चार सौ पॉइंट से मार्केट नीचे की तरफ ज़्यादा भागे, तभी आपको यहाँ पर एट द मनी की कॉल पुट में प्रॉफिट हो सकता है बाय करने में। तो ये स्ट्रेटेजी मुझे नहीं लगता कि कल के दिन काम करेगी, ठीक है। नाइन्टी परसेंट मुझे ऐसा लगता है। देखो दस परसेंट तो किसी भी चीज़ की पॉसिबिलिटी यहाँ पर हो सकती है stock market के अंदर, लेकिन मुझे ये वाली स्ट्रेटेजी बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रही है कि ऐसा कुछ यहाँ पर at the money call put buy करके यहाँ पर कल कमाया जा सकता है, क्योंकि देखिए प्रीमियम बहुत ज़्यादा हैवी हो चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ पर कल के दिन मेरा जो मानना है वो क्या है, अगर मैं option chain देखूं तो, तो option chain में आपको एक चीज़ दिखेगी यहाँ पर कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैवी आपकी कॉल बाइंग हो रखी है, ठीक है। तो ये कॉल बाइंग जो है वो हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस पे हो रखी है, तो यानी कि कल एक बार मार्केट ज़रूर ऊपर जाएगा और एक सौ एक रुपये जो प्राइस यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस दिख रहा है इसके ऊपर ज़रूर जाएगा, ठीक है। तो यानी कि मार्केट कल एक बार ऊपर जा सकता है, लेकिन option chain देखकर यहाँ पर 24,800 के ऊपर नहीं जाएगा मार्केट, ऐसा यहाँ पर option chain बता रही है, ठीक है जी। तो यहाँ पर एक चीज़ समझ में आ गई option chain देख के क्या आ गई कि 24,800 के ऊपर मार्केट शायद नहीं जाएगा कल के दिन, ठीक है। लेकिन एक बार जो ये कॉल बाइंग है इसको प्रॉफिटेबल आने के लिए ऊपर तो जाएगा। इसका मतलब ये है साफ-साफ, अगर मैं option chain के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो इसका मतलब ये है साफ-साफ कि यहाँ पर जो आज का हाई है एक बार मार्केट इसको ब्रेक करके ऊपर सस्टेन करने की कोशिश करेगा, लेकिन 24,800 जो ये हाई है, ठीक है, इसके ऊपर मार्केट नहीं जाएगा कल के दिन, ठीक है। तो यानी कि एक बार मार्केट ऊपर जा सकता है, ठीक है। चलिए मान लेते हैं बात option chain के हिसाब से। दूसरी चीज़ ये है ऑप्शन बाइंग, तो इसको कल के कल ही क्लोज करना होगा, ठीक है। और साथ में यहाँ पर इस ऑप्शन बाइंग के अगेंस्ट में अगर आप देखोगे तो पुट राइटिंग बिल्कुल भी नहीं है, तो यानी कि यहाँ पर केवल ऑप्शन बाइंग की गई है और put buying sorry put writing नहीं हुई है। तो मतलब समझने वाली बात है कि ये वाली ऑप्शन बाइंग को प्रॉफिट में क्लोज किया रहेगा, तो यानी कल के दिन मार्केट आज के हाई के ऊपर एक बार जा सकता है, वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग में क्लोज किया रहेगा इन पोजीशंस को option chain के हिसाब से मैं बता रहा हूँ पूरा का पूरा, ठीक है। दूसरी चीज़ अगर मैं यहाँ पर देखूँ नीचे के लेवल्स के ऊपर जो है आपका चौबीस हज़ार चार सौ पे ये जो हैं आपके पुट राइटर हैं और साथ में चौबीस हज़ार चार सौ पे कॉल राइटर भी हैं। तो सिंपल सी बात मुझे निकल के ये आ रही है, समझ में ये आ रही है कि जो अभी हमने बात की थी at the money call put buy करके छोड़ देना, that is not a wise decision. यहाँ पर जो option chain ये बता रही है कि यहाँ पर एक बार मार्केट ऊपर अगर मिलती है तो वहाँ पर हम लोग छोटे से स्टॉप लॉस के साथ वहाँ पर अगर प्रॉफिट बुकिंग जब हमें दिखेगी, वो दिख सकती है दोस्तों बारह बजे के बाद, ठीक है, ट्वेल्व और ट्वेल्व और नून के बाद हमको ये मिल सकती है जब, जब स्पीच चल रही होगी या स्पीच में कुछ भी आ, मतलब <clears throat> ओवर होने वाली होगी ना साढ़े बारह बारह के बीच में, तब यहाँ पर अपर लेवल्स के ऊपर प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है और मार्केट यहाँ पर फिर प्रॉफिट बुकिंग करके नीचे भी आ सकता है, जिसका बेस जो है वो इस वक्त चौबीस हज़ार चार सौ के आसपास बना हुआ है। और ये चौबीस हज़ार चार सौ वो आज का ही बेस मान लीजिए, क्योंकि आज जो है चौबीस हज़ार चार सौ के आसपास, चौबीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास से ही मार्केट उठा है, ठीक है। तो option chain देखकर हमको अब ये समझ में आ गया कि मार्केट जो है अपर लेवल्स पे रेसिस्टेंस दिखाएगा कल के दिन, ठीक है जी। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया प्रॉपर। पहले ऊपर जा सकता है, ऊपर जाके मतलब दोनों तरफ की मूवमेंट दिखा सकता है मार्केट कल के दिन। ये हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पहले ऊपर दिखाएगा मूवमेंट, फिर सेकंड हाफ में मार्केट मूवमेंट नीचे दिखा सकता है। This is what I am expecting on the basis only, on the on the basis of option chain only, ठीक है जी। क्लियर होगी बात। तो बहुत बड़ी मूवमेंट एक्सपेक्ट नहीं है, ऊपर जाके फिर नीचे आएगा मार्केट, ये एक्सपेक्ट है। बात कर लेते हैं F I S D I S का। देखो एफ I S ने आज भी जो है हैवी बाइंग की है, ठीक है, हैवी बाइंग के जुलाई में। और जुलाई में अगर मैं मंथली बेसिस के ऊपर देखूं तो एफ I S की जो बाइंग हो चुकी है दोस्तों वो चौबीस हज़ार करोड़ के आसपास हो चुकी है। और उनका जो डाटा है वो एफ एन ओ का, एफ एन ओ का डाटा देख सकते हो, आज भी बुलिश है, ठीक है, क्योंकि रिटेल जो है वो धीरे धीरे बेरिश है। तो आज गैप डाउन में काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे बना हुआ था ना कि भाई आज मार्केट क्रैश हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ और होना भी नहीं था। लेकिन इस सोशल मीडिया पे जो बना हुआ था भाई आज मार्केट में क्रैश हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जिसकी वजह से रिटेल यहाँ पर आज बेरिश हुआ। रिटेल बेरिश हुआ, मार्केट ऊपर गई, ऊपर लेके जाने में आज फिर से एफ I ने अपना योगदान दिया, तो मार्केट थोड़ा सा बुलिश है ही, तो ये हमको समझना पड़ेगा। और ये लेकिन प्रॉफिट बुकिंग अपर लेवल पे करेगा करेगा एफ I I, ये बात हम समझते हैं। तो अपर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, ख्याल रखना। आठ सौ के ऊपर मार्केट नहीं जाएगा कल, तो ये भी बात साफ आपके सामने आ चुकी है। तो समझ समझदारी यही है कि दोनों तरह के मूवमेंट आप प्ले कर सकते हो।
दूसरी चीज़ यहाँ पर कि H D F C bank की कैंडल काफ़ी अच्छी बनी हुई है और इसने रिक्लेम कर लिया है अपने बीस दिन के मूविंग एवरेज को। सो स्टार्टिंग का जो पॉइंट है ना, मतलब जो स्टार्टिंग का हाफ, मतलब ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक H D F C bank जो है आपको दिख सकता है। इसका रेसिस्टेंस जो है मतलब कंट्रीब्यूट करते दिख सकता है इंडेक्स के अंदर। इसका जो रेसिस्टेंस है दोस्तों वो है सोलह सौ पचहत्तर के आसपास, ठीक है। यहाँ पे इसको रेसिस्टेंस मिलेगा ही मिलेगा। तो ये बड़ी अच्छी कैंडल बनाई है H D F C bank ने, बहुत बहुत बढ़िया है ये। Banknifty में देखोगे तो ये अभी ये वाले जो ट्रायंगल पैटर्न है, ये वाला और ये वाला, अब इसके अंदर फंस चुका है, ठीक है। मार्केट जब तक इसके अंदर फंस रहा है और ये वाली लाइन आप खींच के रखिएगा, इसके ऊपर ब्रेकआउट मिलेगा मिलेगा तभी कुछ मूव आएगा, नहीं तो इसमें कोई मूवमेंट नहीं आएगी, ठीक है, जब तक ये ट्रेंड लाइन नहीं ब्रेक होती है। तो nifty की बात मैं कर चुका हूँ, रिलायंस की बात मैं फटाफट से कर लेता हूँ। रिलायंस का रिजल्ट ख़राब था जिसकी वजह से पनिश हुआ स्टॉक, ठीक है। अब इसका अगर मैं वीकली चार्ट देखूँ तो आपको दिखेगा कि भाई यहाँ पर अब बीस दिन का मूविंग एवरेज आ रहा है, वो आ रहा है उनतीस सौ सत्तर के आसपास, ठीक है। तो थोड़ा सा तीस चालीस पॉइंट का मूवमेंट और है ऐसा कि जो डाउन साइड का दिखा सकता है। तो अभी भी इसमें उनतीस सौ पचास से लेकर उनतीस सौ सत्तर के बीच में ही इसका एक सपोर्ट निकल के आ रहा है, ठीक है। तो भाई ये तो अभी इसमें कोई मतलब इसमें गिरने दो प्रॉपर तरीके से, जब भी <laughs> जब भी पोजीशन बनेगी, ठीक है। तो फिलहाल तो अभी इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है मेरा बाय करने का, ठीक है। तो Reliance, H D F C bank, bank nifty, nifty सब दिखा दिया मैंने, एफ आई एस की पोजीशन दिखा दी, option chain दिखा दिया, मैंने अपना व्यू समझा दिया कल के लिए स्ट्रेटेजी कौन सी काम कर सकती है वो भी मैंने आपको समझा दिया और डाटा दिखा दिया। So that's it, I think आपको क्लियर हो गया होगा मैसेज कल के लिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। सो अपर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग के लिए तैयार रहना, ऐसा मुझे लगता है। बाकी तो live market में ही समझ में आएगा सब कुछ। दोस्तों मिलते हैं फिर कल live market में अपने Telegram channel के ऊपर। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, thank you so much for watching this video. मिलते हैं कल। Thank you.